गुड मॉर्निंग बच्चों, अभी हम संचिता पुस्तक से पाठ दो मीठा पहाड़ पढ़ेंगे। इस पाठ में यह बताया गया है कि लड़ने से सदैव हानि ही होती है और चींटियाँ कभी झगड़ा नहीं करती। तो बच्चों, सबसे पहले मैं पाठ का पठन करूँगी, उसके बाद उनका अर्थ समझाती जाऊँगी। एक थी चींटी, चींटियों की रानी। वह बहुत ही परिश्रमी थी। वह एक बिल में रहती थी। उसके साथ और भी चींटियाँ रहती थीं। सभी चींटियाँ मिलजुल कर रहती और खूब काम करती। एक दिन रानी चींटी अपने बिल से बाहर निकली। वहाँ दो बिल्लियाँ आपस में लड़ रही थीं। रानी चींटी ने उनसे पूछा, अरे, तुम लोग क्यों लड़ रही हो? काली बिल्ली बोली, देखो, यह रोटी मुझे चाहिए। भूरी बिल्ली बोली, पहले रोटी मैंने देखी है, इसलिए रोटी मेरी है। काली बिल्ली बोली, देखने से क्या होता है? रोटी को उठाया तो मैंने था, इसलिए रोटी मेरी है। चींटी ने कहा, अरे अरे, लड़ना झगड़ना ठीक नहीं होता, मिल बांटकर रोटी खा लो। बच्चों, अभी मैं अर्थ समझा रही हूँ। एक चींटी थी, वह चींटियों की रानी थी, वह बहुत ही मेहनती थी। वह एक बिल में रहती थी और उसके साथ अन्य चींटियाँ भी रहती थी। वे सभी चींटियाँ आपस में मिलजुल कर रहती और खूब काम करती थीं। एक दिन रानी चींटी अपने बिल से बाहर निकलती है तो देखती है कि दो बिल्लियाँ आपस में झगड़ा कर रही थी। तब रानी चींटी उनसे पूछती है, तुम लोग क्यों लड़ रही हो? यह सुनकर काली बिल्ली बोलती है, यह रोटी मुझे चाहिए। उसके बाद भूरी बिल्ली बोलती है, पहले रोटी मैंने देखी है, इसलिए रोटी मेरी है। यह सुनकर फिर काली बिल्ली बोलती है, देखने से क्या होता है? रोटी को मैंने पहले उठाया है, इसलिए यह रोटी मेरी है। उन दोनों की लड़ाई को देखकर रानी चींटी उनसे कहती है, लड़ना झगड़ना ठीक नहीं होता, मिल बांटकर रोटी खा लो।
भूरी बिल्ली यह सुनते ही गुस्से से बोली, तुम्हारे कहने से क्या होता है? यह, अब ये रोटी मेरी है तो मेरी है, तुम चली जाओ यहाँ से। रानी चींटी आगे चली गई। इतने में एक बंदर आया और उनकी रोटी छीन कर ले गया। दोनों बिल्लियाँ देखती रह गई। उधर चलते चलते रानी चींटी को एक बर्फ़ी का टुकड़ा मिल गया। रानी चींटी ने उसे सूंघा, फिर छूकर देखा। वह खुश हो गई। उसे लगा, यह तो मीठा पहाड़ है। उसने बर्फ़ी का टुकड़ा घर ले जाने के लिए खूब ज़ोर लगाया, पर वह उससे हिला भी नहीं। वह फ़ौरन भागकर गई और बहुत सी चींटियों को बुला लाई। सभी चींटियाँ पंक्ति बनाकर एक दूसरे के पीछे चलने लगी। आगे आगे रानी चींटी चलती, पीछे पीछे सभी चींटियाँ। शीघ्र ही सब उस मीठे पहाड़ के पास पहुँच गई। बच्चों, मैं अर्थ समझा रही हूँ। जब रानी चींटी उन दोनों को कहती है कि लड़ना झगड़ना ठीक नहीं होता, इसलिए इस रोटी को मिल बांट कर खा लो, तब भूरी बिल्ली उनकी बातों को सुनकर गुस्से में आ जाती है और वह रानी चींटी को कहती है कि तुम्हारे कहने से क्या होता है, अब ये रोटी मेरी है तो मेरी है। फिर वह रानी चींटी को कहती है कि यहाँ से चली जाओ। यह सुनकर रानी चींटी आगे चली जाती है। इतने में एक बंदर वहाँ आता है और उनकी रोटी को छीन कर ले जाता है और दोनों बिल्लियाँ देखती रह जाती हैं। उधर रानी चींटी को चलते चलते एक बर्फ़ी का टुकड़ा मिल जाता है। रानी चींटी पहले उस बर्फ़ी के टुकड़े को सूंघती है, फिर उसे छूकर देखती है। वह खुश हो जाती है। उसे लगता है कि यह बर्फ़ी का टुकड़ा मीठा पहाड़ है। वह बर्फ़ी का टुकड़ा घर ले जाने के लिए बहुत मेहनत करती है, बहुत ज़ोर लगाती है, पर वह उससे हिलता भी नहीं है। वह तुरंत भागकर जाती है और बहुत सी चींटियों को वहाँ बुलाकर लाती है। सभी चींटियाँ जो है लाइन बनाकर एक दूसरे के पीछे पीछे चलने लगती है। आगे आगे रानी चींटी चलती है और पीछे पीछे अन्य चींटियाँ।
जल्दी ही सब मीठे पहाड़ के पास पहुँच जाती हैं। रानी चींटी बोली, बहनों, आज हम मीठे पहाड़ की खूब दावत करेंगे। इसे खिसकाकर बिल की ओर ले चलो। सभी चींटियाँ खुश हो गई। उन्होंने पहले तो पहाड़ को सूंघा और फिर उससे चिपक गई। फिर सबने मिलकर ज़ोर लगाया तो बर्फ़ी का टुकड़ा खिसक गया। धीरे धीरे वे बर्फ़ी का टुकड़ा खिसकाकर बिल की ओर ले जाने लगी। रास्ते में उन्हें काली और भूरी बिल्लियाँ मिली। काली बिल्ली चींटियों पर ठहाका लगाने लगी। बोली, अरे, इतनी सी तो बर्फ़ी है और इतनी सारी चींटियाँ? कौन कौन खाएगा इस बर्फ़ी को? रानी चींटी हंसकर बोली, हमारी फ़िक्र छोड़ो, हम सब तो मिल बांटकर खा लेंगी, परंतु तुम्हारी रोटी का क्या हुआ? क्या तुम दोनों ने रोटी मिल बांट कर खा ली? भूरी बिल्ली बोली, अरे नहीं, हमारी रोटी तो बंदर ले गया। रानी चींटी ने कहा, अगर तुम दोनों ने मेरी बात मान ली होती तो तुमने भी मज़े से रोटी खा ली होती। रानी चींटी की बात सुनकर दोनों बिल्लियों ने सिर झुका लिया। सभी चींटियाँ मीठे, मीठा पहाड़ लेकर बिल की ओर चली गईं। बच्चों, मैं अर्थ समझा रही हूँ। रानी चींटी कहती है अन्य चींटियों से कि बहनों, आज हम सब मिलकर मीठे पहाड़ का खूब दावत करेंगे, अर्थात मिल बांटकर हम इस मीठे पहाड़ को खाएँगे। इसे खिसकाकर हमारे बिल की ओर ले चलो। उनकी बातों को सुनकर सभी चींटियाँ खुश हो जाती हैं। वे चींटियाँ पहले पहाड़ को सूंघती है, फिर उससे चिपक जाती हैं। उसके बाद सब मिलकर ज़ोर लगाते हैं और बर्फ़ी के टुकड़े को खिसका देते हैं। धीरे धीरे वे बर्फ़ी के टुकड़े खिसकाकर बिल की ओर ले जाते हैं। रास्ते में उन्हें काली और भूरी बिल्लियाँ मिल जाती हैं। पहले काली बिल्ली चींटियों पर ठहाका लगाने लगी और बोली, इतनी छोटी सी तो बर्फ़ी है और इतनी सारी चींटियाँ हैं तो इस बर्फ़ी के टुकड़े को कौन कौन खाएगा? तब रानी चींटी हंस कर बोलती है, हमारी फ़िक्र छोड़ो, हम सब तो इस बर्फ़ी के टुकड़े को मिल बांट कर खा लेंगी, लेकिन तुम्हारी उस रोटी का क्या हुआ? क्या तुम दोनों ने मिलकर उस रोटी को खा लिया? तब भूरी बिल्ली बोलती है, नहीं, हमारी रोटी बंदर छीन कर ले गया। इस पर रानी चींटी कहती है, यदि तुम दोनों ने मेरी बात मान ली होती तो तुमने भी मज़े से उस रोटी को खा ली होती। रानी चींटी की बात सुनकर काली और भूरी बिल्लियों ने सिर झुका लिया मतलब उनको बहुत शर्म आने लगी। सभी चींटियाँ मीठे मीठा पहाड़ लेकर अपने बिल की ओर चल जाती हैं। बच्चों, इस कहानी को समझ गए? इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए। धन्यवाद।